Hello guys, welcome back to my channel tasty treat with Nitu में। आज मैं एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। कितनी भी नाप से रोटी क्यों न बनाते हो, फिर भी सभी घर में दो तीन रोटियाँ तो बच ही जाती है। आज मैं इन्हीं बची हुई रोटी के दो ऐसे नाश्ते बना करके बताऊंगी जिन्हें बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फर्स्ट रेसिपी बनाने के लिए इस तरह के आलू ले लेंगे और उन्हें काट लेंगे। अब रखेंगे गैस पर एक कढ़ाई और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है, अब इसमें ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरे के तड़कने के बाद इसमें दो कटे हुए आलू भी डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर दोनों डाल के अच्छी तरह से चला लेंगे। अब इसको एक ढक्कन से कवर करके पाँच मिनट तक पकाएंगे। दो से तीन मिनट बाद ढक्कन को उठा करके एक बार फिर से आलू को चला लेंगे। अभी आलू अच्छे से पके नहीं है, इसके लिए इसे एक बार फिर से ढक्कन से ढककर पका लेंगे थोड़ी देर और। पाँच मिनट हो गए, अब फिर से आलू को चला लेंगे और इन्हें इस तरह से चेक करके देखेंगे। अब आलू अच्छे से पक गए, इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। वन फोर्थ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे। अब मसाले डालने के बाद इसे अच्छी तरह से चला लेंगे और अब आलू को एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे और ये इस तरह से ऑयल बच गया, इसे अलग कटोरी में ले लेंगे। अब फिर से एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऑयल गर्म होने के लिए रखेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है, अब इसमें रोटी डाल करके इस तरह से तल लेंगे। इसे उलट पलट कर अच्छी तरह से तलना है। ये देखिए हमारी रोटी तल गई है। अब इसे बाहर निकाल लेंगे और दूसरी रोटियां भी इसी तरह से तल लेंगे। ये हमने सारी रोटी तल करके तैयार कर ली है। अब एक रोटी को लेंगे और उसके ऊपर इस तरह से सॉस लगा लेंगे। सॉस को पूरी रोटी पर अच्छी तरह से लगा लेना है। हमने जो आलू तैयार करके रखे थे उन्हें इस तरह से रोटी के ऊपर लगा लेंगे। इस तरह से पूरी रोटी के ऊपर आलू को लगा लेना है और थोड़ा-थोड़ा अंदर प्रेस कर देना है। अब एक चीज़ का क्यूब लेंगे और इसे इस तरह से रोटी के ऊपर घिस देंगे और फिर दूसरी रोटी को भी इसी तरह से तैयार कर लेंगे। इस रोटी के ऊपर भी कटे हुए आलू के पीस रख देंगे और मैंने अलग से शिमला मिर्च और प्याज को भी तैयार कर लिया था, मैं इसे भी रोटी के ऊपर लगा लूँ। ये इस तरह से मैंने पूरी रोटी के ऊपर इन्हें लगा लिया है। अब इसके ऊपर भी चीज़ को घिस दूंगी।
अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें इस तरह से प्लेट में रखकर रोटी रख देंगे और इसको ढक्कन से कवर कर करके एक से डेढ़ मिनट तक पकाएंगे। एक मिनट के बाद ढक्कन को हटा करके इसके ऊपर थोड़ा सा और चीज़ घिस देंगे, जिससे चीज़ का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और यह एकदम पिज़्ज़ा के जैसी लगेगी। अब इसको बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह दूसरी रोटी को भी डायरेक्ट कढ़ाई में रख कर ही पका लेंगे। ये वाली रोटी भी बन करके तैयार हो गई है। ये देखिए, दोनों रोटी देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है। पिज़्ज़ा कटर से रोटी के छोटे-छोटे पीस कर लेंगे। आपके पास पिज़्ज़ा कटर नहीं हो तो आप तेज़ धार वाले चाकू से भी इसे काट सकते हैं। ये देखने में कितनी टेस्टी और क्रंची रोटी बन करके तैयार हुई है। यह खाने में पिज़्ज़ा को भी टक्कर देगी। यदि आप एक बार इस तरह से बना करके खा लोगे तो बार-बार इसी तरह से बनाओगे। अब चलते हैं सेकंड रेसिपी की ओर। ये इस तरह से रोटी ले लेंगे और इसको भी नाइफ से लंबे लंबे पीस में कट कर लेंगे। ये इस तरह से पिज़्ज़ा कटर से भी लंबे लंबे टुकड़े कर सकते हैं। मैंने सभी रोटी को काट करके तैयार कर लिया है। अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें दो से तीन टेबल स्पून इतना ऑयल डाल देंगे। ऑयल के अच्छा गर्म हो जाने पर इसमें थोड़ी सी राई डाल देंगे। राई अच्छे से चटक गई है। अब इसमें हाफ टेबल स्पून इतना जीरा डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च। मैंने इन्हें लंबे टुकड़ों में काट लिया था। अब डालेंगे एक कटा हुआ प्याज। इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद थोड़ा सा चला लेंगे और अब इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ आलू। आलू डालने के बाद अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। सभी मसाले डालने के बाद अच्छी तरह से चला लेंगे। अब इसे चार से पाँच मिनट तक पकाना है, जब तक कि आलू पक नहीं जाते। इसे ढक्कन से कवर करके तीन चार मिनट तक पका लेंगे। चार मिनट हो गए। अब एक बार ढक्कन हटा करके आलू को चेक कर लेंगे। अभी आलू अच्छे से नहीं गले, इसके लिए इसे एक बार फिर से ढक्कन से कवर कर करके दो से तीन मिनट और रख देंगे।
थोड़ी देर हो गई है, अब ढक्कन हटा करके आलू को चेक कर लेंगे। आलू अच्छे से पक गए। अब इस स्टेज पर इसमें कटी हुई रोटी के पीस को डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से चला लेंगे, जिससे रोटी में मसाला सभी तरफ अच्छे से लग जाएगा। रोटी को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसमें थोड़ा सा सॉस डाल देंगे। यदि आपको खट्टा फ्लेवर पसंद नहीं हो तो सॉस को स्किप भी कर सकते हैं। अब एक से दो मिनट तक और रोटी को अच्छी तरह से चला लेंगे। हमारी मसाला रोटी बन करके तैयार है। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब देखिए हमारी दोनों ही तरह की रोटी के नाश्ते कितने बढ़िया लग रहे हैं। आप भी इन्हें एक बार बना करके ज़रूर ट्राई करना। इस तरह से यदि आप भी रोटी का नाश्ता बनाएंगे तो बड़े क्या बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे और आप भी बार बार इसे ही बनाना पसंद करेंगे। यह रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें।